तो अभी चलते हैं बापस नीचे कापमान काफी गिर रहा है यहां पर सनोफोल तो आप देखे रहे हूं तेज होती जा रही है काफी मजा आ रहा है यहां पर मजा तो आ रहा है पर आख में बर्फ आ रही है गड़ी में जाएगा मुझे पता है गड़ी में जाएगा क्यों पता नहीं है चला चलो सेच्छ नमस्कार दोस्तो तो एलो सी कारगिल के पास हुंडरमान गाउं को देखने के बाद अब हम बापस जा रहे हैं अपने गेस्ट हाउस जो की है ले सिटी में और रास्ते में कुछ अच्छी लोकेशन साने वाली हैं जिसमें पहला स्टॉप होगा मुलबेक मोनेस्ट्री जो की है कारगिल से 40 किलोमेटर दूर और फेमस है अपनी 30 फुट उची बुद्ध की मूर्ती के लिए ये मूर्ती एक बड़ी चटान पर बनाई गई थी कुछ 2000 साल पहले अब ही हम कारगिल से वापस जा रहे हैं खंग्राल की तरफ जहां हमारी बाइक खड़ी है और यह देखिए वह है नामिकला नामिकला से स्नौफॉल शुरू हो गया है काफी अच्छी स्नौफॉल हो रही है और यह है आपका मुलबेक की मनिस्ट्री तो गाइज यह है मुलबेक मुनस्ट्री और बस बापस चलते हैं खंग्राल की तरफ इसनौफॉल शुरू हो गया है मज़ा होता रहा है आपर चलो वाजो तो गाइज मुलबेक मुनस्ट्री देखने के बाद हम जा रहे है नामिक लापास जो की मुलबेक से 20 किलोमेटर दूर है और यह फेमस है अपने सुन्दर माउंटेन पीक्स के लिए और नामिक लापास का एलिवेशन है 3700 मीटर्स कर दो दो कि अपने सुन्दर का जो दो तो कि अपने सुन्दर्स कि अभी हम रहे हैं नम्कीदा में यहां कि खाई गए वारा मजार इसको ठाने हैं तो जह हम आ रहे हैं कर्गिल से वापस ले की तरफ और यहां का मैंदर देखिए एक दूम है कि अवार जगाई अधिने मिले कि हैं कोज्तिकों से गर्मी हो रही है जहां अगया आज यहां तो अब देख था है और यहां पर पर दखार है ओरार यह वाबर्धूस तरह बर्ध मता रहा है कि नहीं मैं उपर आगिया हूँ अपी और और यह देखिए क्या है सनुखोल हो रही है भाई मता आगिया मज़ा आगे यहां आना बनता है अगर लाइव सनुखोल देखना चाहते हैं अपरेल के महिने में मार्च के महिने में भी तो यहां ज़रूर आएं वाओ एक नमबर लोकेशन गाइज एक नमबर ठंड लग रही है पर मसा आ रहा है फिर भी यहीं से मुझको मिलती है एनर्जी बोलने की चलते हैं अपने बाइक स्टैंड नहीं खंग्राल पर चलो लेस्ट को तो अभी हम वापस खंग्राल में हैं और चाय पी रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं मुहमद घली तो मुहमद घली की से बात कर रहे हैं इनके दोस्त लोग बैटे में गाउं के और लोग मी काफी मजा आ रहा है यहाँ पर तो अब बारिस नहीं बहुत तो इस्टो पढ़ रहा है बरफ पढ़ रहा है थोड़ा थोड़ा वह यहारा बजे के आज पास तो तब तक बाद चीज जारी रहेगी अभी तो 600 रोप्या लेता है हम से भी पहले तो बहुत सस्ता था किस चीज़ का उस्टेल अप एंडिया में अच्छा यूध उस्टेल अच्छा उदिली में भी है दिली में है ना जा चैंक परी में नहीं होते हुआ आपको पता नहीं नही हुआ आपको पता है अब हम लमाईरू से लगब साथ किलोमेटर दो रहे हैं तो यह देखे क्या खुबसूरत मजा रहे हैं यह पर मजा अगया एक दुन देखिए क्या नजार्यां भाई वाह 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 दोस्तों फोटूला से हम नीचे आ गए हैं मैंने इस बार फोटूला में गाड़ी नहीं रोकी क्योंकि बहुत ठंड थी कल के मुगाबले बहुत ज्यादा ठंड थी और इसनों फॉली तेज था उपर उस तोड़क पे भी काफी अब यहां के थोड़ा रोकी है मेरे हाथ जंग गए हैं ग्लफ के अंदर भी ठंड लग रही है काफी ठंड़ा रहा हूं पर यह नजारे देखिए आफ वाव अना सफाल हो जाता है से नजारे देखने को मिलते हैं अब मैं फिर से बैक स्टार्ट कर रहा हूं लमायरू रू अब सिदा लमायरू बाइक रूखेगी चली चलते हैं लमायरू की तरफ ओह देखे यह है लमायरू गाओं और यह पी बरफ पड़ रही है कल यहां बरफ नहीं थी और आज यहां भी बरफ पड़ रही है यही बरफ लमायरू दोस्तो लमायरू गाओं से लमायरू बाइक रही है दिलही तक के रस्ते में बहुत सुन्दर लोकेशन्स पड़ती हैं जहां पर आप रूख कर फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कर सकते हो यही तक कि बरफ और रही है जही है यही है यही है इसकते है कर दो कर दो कुछ लड़ी बीडनी है तो दोस्तों अभी हैं हम लहे से लगबग 30 किलोमेटर दूर वही गुर्दवारा श्री पत्तर साहिब प्यास लग रही थी ठंड लग रही थी तो यहां आर्वियों वालों में मुदद की गरम पानी पिलाया चाय भी ओफर की थोड़ा गरम हो गए अभी और रात के सब्सक्राइब रात में यह रूट थोड़ा रिस्की हो जाता है हम धीरे धीरे चल रहे हैं 30-40 की स्पीड से ले पहुंचेंगे वापस अपने होटल जाएंगी ठंड काफी है रात में आपर सुभा से वरभबारी हो रही है फोटूला और नमीक लामे मैं आपको बताये था आ अपने हेलो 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 तो दोस्तो यह था आज का वीडियो और मिलते हैं आप से लद्दाक सीरीज के अगले वीडियो में तब तक के लिए इस्टे सेफ इस्टे हंगरी बाबाए जस आप बाए